नमस्कार खबरों की खबर में आपका स्वागत है दिल्ली चुनाब के लिए मददान हो चुका है एकजीट पोल के जो परिनाम है एकजीट पोल जो किया गया है वो सब दिखाया जा चुका है लेकिन इस बीच जो चुनाब परिनाम आने के पहले एक बड़ा खुलासा हुआ है और ये जो साजीश रची गई थी दिल्ली चुनाब के समय जो कॉंग्रेस और आम आदमी पाटी के बीच के साट काट की जो साजीश थी उसका एक बड़ा खुलासा सामने आया है अज दो तरह की चीजे देखने को मिल रही है एक तरफ तो कॉंग्रेस और आम आदमी पाटी के बीच के इस नेकसस का परदा फास हो रहा है और दूसरे तरफ इस नेकसस के बावजूद इस पूरे साजीस के बावजूद आम आदमी पाथी के नेताओं के बीच एक दहशत का महौल है वो लोग अभी भी निश्चिंत नहीं हैं और एक नए राग अलापने लगे हैं जो उनका नया राग तो इसलिए कहा जा सकता है कि इस चुनाब में नया राग अलापा है क्योंकि ये पहले से ही ऐसी बाते करते रहते हैं और जब भी ऐसी बाते करते हैं उसका मतलब होता है कि ये हार का डर इनको सताने लगा है वो है EBM राग तो ये दोनों बीच दोनों जो मुद्दे उठ रहे हैं उसको एक एक करके हम लोग पहले देखे कि आखिर ऐसा हुआ क्यों समसे पहले बात करते हैं कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी के बीच के इस नेक्सस का जिसका परद दिल्ली के चुनाब में कॉंग्रेस फिर से उसी इस्थिती में कैसे चली गई अब कॉंग्रेस के नेताओं को अब बात करनी पड़ी इस पर क्योंकि अगर वो बात सही बाते नहीं करेंगे तो उसके बाद आगे आने वाले विदान सभा चुनाबों में कॉंग्रेस के इस् दो दिनों तक मन्थन चल रहा था कि आखिरकार अगर हम दिल्ली में बहुत कमजोर इस्तिति में हैं तो फिर बिहार और पश्चिम बंगाल में होने वाले विदान सवा चुनाब के समय में इसका मुद्दा उठाया जा सकता है कि कॉंग्रेस बिल्कुल कमजोर होती जा रही है और कॉंग्रेस का अब अस्तित्व बचाना भी मुश्किल होगा इसलिए अलग-अलग राजियों में भी कॉंग्रेस को जादा वोर्ट देने की जरूरत नहीं है तो इस बात का परदाफास उन्हें करना था यह बताना था कि कॉंग्रेस मजबूत है लेकिन कॉंग्रेस ने एक रन्नीती के तहत यहाँ पर अपनी कमजोर इस्तिती बनाये रखी इसके लिए केटियेस तुलसी ने अपना मोर्चा खोला और एक तुरूप का पत्ता खोला और उन्हें बताया कि हमने भारतिये जनता पार्टी को हराने के लिए खुद को कमजोर किया अब खुद को कैसे कमजोर किया इस बात के लिए भी उन्हें बताया कि जो दिल्ली में आम आदमी पार्टी, कॉंग्रेस और भारतिय जन्ता पार्टी ये तीन लोगों के बीच, ये तीन पार्टीयों के बीच चुनाब हो रहा था और तिरकोणिये मुकाबला जहां जहां होता, वहां भारतिय जन्ता पार्टी को फायदा होता, तो इसके लिए कॉंग्रेस ने एक अच्छी इस्थिती में रहेगी जो मुस्लिम डॉमिनेटेड एरिया है जासा मुस्लिमों के ज़्यादा जनसंख्या वाले छेतर में कॉंग्रेस की इस्थिती पहले से थोड़ा बेहतर की तो इसको लेके कॉंग्रेस ने एक रन्निती बनाई कि जहां-जहां हमारी संभावना हैं जा वहाँ जीत सकते हैं वहाँ पर हम अपने पार्टी के लिए काम करें उसको मझभूटि स्थिते में ले जाएं और…… इस्तिति कमजूर है वहां बिल्कुल इंटर्नल साथ गाटेक पैदा हो गई आम आदमी पार्टी के साथ क्योंकि आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस दोनों भारतिय जनता पार्टी से डरी हुई है यह जो पूरे विपक्षी पार्टियां हैं उनको लगता है कि हमारे लिए भारतिय जनता पार्टी इतना बड़ा खत्रा बन गई है कि अगर कुछ दिनों तक ऐसा है चलता रहा तो हम लोगों का अस्तित्व संकट में पड़ जाएगा चोटी चोटी पार्टियां खत्म हो जाएगी और रास्तिय पार्टियों के लेबल पर भारतिय जनता पार्टी जिस तरह से अलग-अलग राज्यों में परफॉर्मेंस कर रही है जैसे पश्चिम बंगाल में जिस तरह से इसका उभार हुआ है बिहार में जदियों के साथ मिलके अभी आगे भी संभावनाई यही है कि वहाँ पर चुनाब जीतेगी तो ऐसे सिती में इन लोगों को डर पैदा हो गया है और कॉंग्रेस को इसका सबसे ज़्यादा डर है कॉंग्रेस को लगता है कि छोटी छोटी पार्टियों के बचाए हम भारतिय जनता पार्टी से लड़े छोटी पार्टियों के साथ हम बाद में वो सस्तर का डील कर सकते हैं और लेकिन भारतिय जनता पार्टी अगर केंदर इस्तिति में नहीं बन के उभर सकती है तो इसके लिए दिल्ली में एक कॉंस्पिरेसी की गई कि जिन जिन छेतरों में कॉंग्रेस की कमजोर इस्तिति थी वहाँ पर बैक डूर से आम आदमी पार्टी को सपोर्ट किया गया और आम आदमी पार्टी के पक्ष में मतदान करने के लिए कहा गया इस बात का वो उन्होंने खुलासा किया है अब कॉंग्रेस के नेता इस बात के लिए बोल रहे हैं और यहां तक यह भी कह रहे हैं कि अगर चुनाब परिनाम के बाद जरूरत पड़ेगी तो कॉंग्रेस फिर से आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करेगी यह वही कॉंग्रेस है जिसके चाती पे चड़के अर्विन के जरिवाल दिल्ली की कुर्सी पर पहुंचे है दिल्ली की कुर्सी पर पहुंचने के लिए उन्होंने की धज्जियां उड़ा दी थी और लगतार कॉंग्रेस के खिलाफ भरस्टाचार के आरोप लगाते हुए परदर्सन किया विरोध किया रामलीला मैदान से लेकर जनतर मंतर तक आम आदमी पार्टी जो उस समय आम आदमी पार्टी नहीं थी अरविंद केजरिवाल के नेतरित में आंदोलन चल रहा था इन्होंने कॉंग्रेस के खिलाफ ऐसा महौल बना दिया कि कॉंग्रेस उसके बाद दो चुनावों में उबर नहीं पा रही है लेकिन फिर भी कॉंग्रेस को खत्रा सबसे जादा भारतिय जनता पार्टी से है और वो इस तरह की कॉंश्पिरेसी में सामिल हो सकती है कि अपनी पार्टी को ही कमजोर करके आम आदमी पार्टी को जिताने की कोशिश करे ताकि भारतिय जन्ता पार्टी को हराया जा सके लेकिन अभी भी ये सितियां बदली हुई है अभी भी कॉंग्रेस को भी और आम आदमी पार्टी के नेताओं को भी इस बात की उमीद नहीं है कि यहाँ पर भारतिय जन्ता पार्टी को हरा चुके हैं और हम दोनों मिलके यहाँ पर आम आदमी पार्टी को जिता चुके हैं क्योंकि इसके बाबजूद जिस तरह से कॉंग्रेस के नेताओं ने पहले कहा कि हम चुनाब के बाद यानि परिनाम जब आ जाएगा तो इसके बाद आम आदमी पार्टी को सपोर्ट करेंगे इसका मतलब है कि कॉंग्रेस के अंदर भी इस बाद की चर्चा है कि हमारे समर्थन के बाबजूद आम आदमी पार्टी अभी पूरी तरह से जीत के लिए स्वस्त नहीं है और हमने वो वोट जो हम ट्रांसपर करवाना चाहते थे वो ट्रांसपर आम आदमी पार्टी में नहीं करवा पाए और हो सकता है कि कॉंग्रेस के इस रन्नीती का उल्टा आसर हो गया हो और जो आम आदमी पार्टी को वोट डलवाने के लिए बोल रहे थे वो जो कॉंग्रेस के लोग कॉंग्रेस के कालिकरता आम आदमी पार्टी के कालिकरताओं से बिलकुल जिनका 36 काकड़ा है जिनों रूबरू होना पड़ता है दोनों के बीच के टकराहट का और इसके कारण वो लोग आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस से अलग किसे तितरी पार्टी को वोड़ इविये में राग फिर से अलापना शुरू कर दिया है अगर इनको भरोसा है कि हम इतने बड़ी बहुमत के साथ चुनाब जीत रहे हैं यानि 70 में से 50 प्लस सीटे ला रहे हैं तो फिर इस तरह के आरोप लगाना बड़ा मुश्किल था इनको लग रहा है कि हम अगर जीत भी अगर हमारी पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बन भी गई तो मार्जिन पर रहेंगे और मार्जिन पर रहने के लिए हमें ये बताना पड़ेगा कि इन लोगों के लाख कोशिशों के बावजूद भारतिय जन्ता पार्टी के सरकार ने EVM के साथ छेड़ छाड़ की और उस सकता है कि सबसे बाड़ी पार्टी बन के रहें और कॉंग्रेस और उसके साथ सरकार बनाने का मोका मिले तो उस समय ये बताएंगे कि हम लोगों के खिलाफ एक कॉंस्पिरेसी चल रही है इब ये मसीन के साथ छेड़ छाड़ करके हमें हराने की कोशिश की जा रही है और इ की बहुमत से ज़्यादा सीटे लाने वाले थे उसको एक कॉंस्पिरेसी के तहट बहुमत के आसपास लाके छोड़ दिया गया जैसे कई राजियों में जब भाजपा की हार हुई थी और भाजपा का थोड़ा ज़्यादा सीटे जो थी भाजपा और कॉंग्रेस की बहुत गवाना चाहती है ताकि EVM का मुद्दा जो उठ रहा है उसको शांत किया जा सके और बाद में जब केंदर का चुनाव हो लोकसवा चुनाव हो तो भरपूर इसका इस्तेमाल किया जाए ये इनका ऐसा तर्क है जिसमें ये कहा जा सकता है कि कभी भी हम अपने पल्ले में गे यारी कर ली है और EVM पर अरविंद केजरिवाल एक भत्ती टिपनी के साथ अरविंद केजरिवाल सामने आए जिसका जिक्र भी करना यहां पर अच्छा नहीं लगता है जिस तरह से उन्होंने महिला विरोधी बयान देते हुए EVM पर निशाना साधा है उसका जिक्र करना भ हुआ है उसमें अभी भी भारतिय जनता पाटी बुरी तरह से हारी नहीं है भारतिय जनता पाटी और आम आदमी पाटी के बीच के स्टकर में किसे का प्रड़ा भारी हो सकता है और जो एकजित पूल के और जो एकजित पूल सामने आये हैं उस पर किसी को भरोसा नहीं है ए रिजल्ट ऐसा नहीं होगा जैसा कि एक्जिट पोल में दिखाया गया है दूतरी तरफ कॉंग्रेस के नेता भी यही बात कहा रहे हैं और तीसरी तरफ आप मादवी पार्टी के नेता के बीच यह डर का महौल बना हुआ है वो लोग बार बार दूसरे तीसरे मुद्दे पर क किसी न किसी तरह से यह दिखाने के कोशिश कर रहे हैं कि अगर चुनाव परिणाम उल्टा आया तो इसका मतलब है कि यहां पर EVM के साथ छेड़ छाड़ की गई है किसी न किसी तरह से चुनाव को परभावित करने के कोशिश की गई है चुनाव आयोग की भूमिका तो ये सारे सवाल इस बात का की और इशारा करते हैं कि अरवीन केजरिवाल अभी भी डरे हुए हैं वो दख्षत में हैं कि चुनाव के नतीज़ा आने के बाद हमारा क्या होगा तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे तब तक के लिए बने रही है हमारे साथ और देते रही है हम ऐसा योग ताकि इसी तरह की कबर हम आपके लिए लागते रहे हैं धन्यवाद अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करे हमारे चानल को सब्सक्राइब करे और हाँ बेल आइकन दबाना ना भूले ताकि आप तक हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचती रहे आप अपना सुधाब हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं हमारे स साथ चुड़ने के लिए शुक्रिया